अश्ट भुजाधारी देवी जिसको हम शिव शक्ती कहते हैं शिव और शिव की शक्तियां अश्ट भुजाधारी देवी हमने कभी भी नहीं क्वोटेशन किया कि अश्ट भुजाधारी देवी कैसे होती है और फिर हर भुझा में उसके हमने अलग-अलग शस्त्र दिखाए और फिर देवी के पैरों के नीचे क्या दिखाया हमने दिखाया असुर meaning कितना clear है कि आत्मा के अंधर अश्ट शक्तिया आत्मा में कैसे आई ग्यान के शस्त्रों से और जब आत्मा ग्यान के शस्त्रों को यूज़ करके अश्ट शक्तियों को अपने जीवन में धारन करती है तो असुर कहां पहुँच जाते हैं? उसके पैरों के नीचे पैरों के नीचे पहुँच जाएंगे मतलब वह देवी क्या करेगी उस असरों के उपर जीत पाएगी तो कौन सी शक्तियां हमें जीवन में धारन करनी है और धारन भी क्या करनी है वह आत्मा के अंदर आलरेडी है हमें उनको यूज करना शुरू करना है तो परमात्मा कहते है सबसे पहली आपने सारी शक्ति चेक कर लेनी और सारी हमने यूज करनी है तब होगा सच्चे माइने में उस अश्ट भुजाधारी देवी का आहवान करना सबसे पहली शक्ति है कि जब भी कोई बात आए और परमात्मा बहुत सुन्दर मिसाल देते है हमें वह है कच्चुए के सामने जब कोई डेंजर आता है कच्चुआ क्या करता है अपने आपको अंदर ऐसे खींच लेता है बात आती है उसके उपर से चड़ चली जाती है लेकिन वह उसका नुकसान नहीं कर सकती उसने अपने आपको क्या कर लिया अंदर खींच लिया वह उसके साथ उलचा नहीं यह हमें करना है बाते आएंगी लोग हमारे साथ अजीब अजीब बातें करेंगे अजीब अजीब तरह व्यभार करेंगे लडने के लिए रेडी सामने आ जाएंगे हमें क्या करना है हमें क्या कर रहे कच्छुए को याद करो और क्या कर लो उसके साथ उल्चो नहीं यह बहुत बहुत इंपोर्टेंट है इस टाइम आजकल सड़क पर देखते हैं अगर किसी की दो गाड़ी की थोड़ी सी टक्कर हो गई तो खड़े होकर ऐसी जबरदस्त लड़ाई होती है कि कभी कभी तो उसका क्या क्या परिणाम हो जाता है आजकल लोग अपने परिवार वाले को क्या बोलते हैं छोड़ दे उलज नहीं बैठो गाड़ी में लड़ना नहीं कुछ का कुछ हो जाएगा बोलते हैं ना यहाँ है फिजिकल लड़ाई की उल्चो नहीं पता नहीं सामने वाला क्या करते एक है सारा दिन संकल्पों की लड़ाई एक है शब्दों की लड़ाई सामने वाला आया है, उस तरह से बात कर रहा है, निंदा कर रहा है, गलत बोल रहा है, वो टग आफ वर के जैसा है वो टग आफ वर्क तेना स्कूल में तो वो रसी दो एंड पह है, अगर आप अपने एंड वाली रसी को छोड़ दो तो सामने वाला तो ऐसे ही रसी को लटका ही रह जाएगा गेम तो वही खत्म हो जानी है, सारी छोड़ दो उस रसी को बोलो खेलो आप हम इस खेल का हिस्सा कितनी सारी शक्ती हमारी नश्ट होती है, सिर्फ लोगों के साथ उलजने में जिसके मन की स्थिती इस टाइम लो हो उसके साथ उलज तो खुद की मन की स्थिती भी क्या हो जाएगी तो जैसे ही कोई ऐसी बात आए तो सबसे पहले कुछ ख्षणों के लिए अंदर मतलब अपने मन की स्थिती पर पहले सैयम परमात्मा को याद करके परमात्मा से कनेक्शन अपने आपको किया प्रोटेक्ट तो बात आएगी और बात चली जाएगी लेकिन अगर अपने पर अटेंशन नहीं रखा परमात्मा से कनेक्शन नहीं जोड़ा और सोचा इनको सिखाओं की ठीक बात क्या है तो फिर हम उनसे उलज जाएंगे कुछ लोग हैं जिनसे हम डेली बेसिस पर उलजते रहते हैं उलजना मतलब ऐसे ही आर्गुमेंट शुरू कर देना वह जिस टोन में बात करते हैं उनसे उसी टोन में बात शुरू कर देना वो गुसा करते हैं तो हम भी गुसा करना शुरू कर देना वो ताना मार तो हम भी ताना मारना शुरू कर देना और यह चलता रहेगा तो आत्मा की शक्ती क्या होती जाएगी फिर से 30 सिकंड्स के लिए आख बंद करो और किसी एक को लेकर आओ अपने सामने जिसके साथ हम उलजते है वो परिवार का सदस्य हो सकता है पडोसी हो सकता है कई बार तो सडक पर किसी से ही उलज जाते हैं इसने ऐसा कहा तो मुझे भी तो जवाब देना था उसने ऐसा किया तो मुझे भी तो करके दिखाना था कंप्टीशन इसमें हम करते हैं कि कौन ज्यादा अच्छे से गलत कर सकता है लेकर आए उनको अपने सामने और अपने आपको उनके साथ देखें और यह संकल्प कर मैं शक्ती हूँ मैं वह दिव्य शक्तिशाली आत्मा हूँ नेगेटिव एनरजी, कमजोरियां मेरे पुराने संसकार मेरे पैरों के नीचे है आज से आपका और मेरा गेम ओवर मेरी तरफ से आपको आज से सिर्फ और सिर्फ दुआएं ही दुआएं है विजुलाईज करें दो लोग है एक नेगेटिव एनरजी भेज रहा है एहंकार के वश इर्फ के वश दुख के वश इनसिक्योरिटी के वश कोई भी रीजन से वह भेज रहा है और आपके यहां से आपने वो वाली एनरजी में उलजना बंद कर दिया तो आपकी तरफ से क्या जाएगा जब हम मंदर जाते हैं देवी देवताओं की मूर्थी के सामने नमन करते हैं तो हम पता है क्या कहते हैं हम कहते हैं मैं नीच हूँ पापी हूँ कप्टी हूँ कहते है ना आरती में मैं नीच हूँ पापी हूँ कप्टी हूँ देवी देवता सामने से क्या करते है वह जीवन जीने का तरीका सिखाते है